समस्कार दोस्तों स्वागत है आपका Amiga के स्मार्ट गार्डन में दोस्तों वीडियो की शुरुात इस सुन्दर से जीनिया के फ्लावर्स के साथ दोस्तों बड़ा ही सुंदर कलर है दो ही कलर मेरे इसके इसके और दोस्तों आज पनी तेज-दूपे के बाद यह सारी चीजह ठीक हो जाती है और मिट्टी में भी फंगस नहीं लगता है क्योंकि तेज दूप है दोस्तों इसा लग रहा है जैसे गर्मी यह अलगा हूं और दोस्तों शोर्गुल हमारे के साथ क्योंकि यह देखिए दोस्तों ८ेरा को बाल फ्रावरे पीली हो गई है तो कि अभी मैं इननMें चाल हुरुन कर दूंगी और पानीं पिलाए कि यह कुआ नोथ फ्रीद हो गये मुंझे इनने में पानी पिला जैसे कि गर्मी शुरू हो गए है तो मेरे जो ठंड के प्लांट है जो मेरे फेवरेट प्लांट पिटोनिया बड़ी मुझे मिला है तो उसमें फ्लावरिंग हो पाईगी कि नहीं थोड़ी तेंशन हो रही है । क्योंकि अगर इती ही तेज जूप रही दोस्तों तो मेरे विंटर के प्लांट खराब होने का डर है। और दोस्तों आज हम बात करेंगे सोरी में जाने जाने कहां साटोपी पकड़ लिया था दोस्तों आज हम बात करेंगे इस के लेंचों के प्लांट के बारे में दोस्तों मैंने इसको कटिंग से ही ग्रो किया है और नर्सरी में हमारे यहां विंटर के प्लांट कुछ ही जो बस सकते हैं लाउं स哦 ऐस से दिसके हम फूर कर सकते हैं और पतियों से सब सब्सक्राइब्रिक सेम्स कर सकते हैं अप देखेंगे इसकी अच् disparu से थो हैं उस्प्राइब बनी हुए दोस्तों यहां से इनके नए– नए प्लन्ट तैयार हो जाते हैं, तो हम पत्यों से भी इसको आजन से ईसलानी से ग्रो कर सकते हैं, मैंने पत्यों से भी रोगी है देखा है दोस्तों और पत्य बी अच्छे से ग्रोग गई ग्रोव किया है ना इसमें ही मैंने बालू अगेरा में काई में भी कुछ भी मिक्स नहीं किया था सिर्फ साधी से मिटी है तो भी ऐसानी से ग्रोव हो जाता है बहुत यह विंटर का बहुत अच्छा प्लांट है दोस्तों मुझे इसकी कटिंग बहुत लेट मिली है इसलिए म पास जो गंबला रखा था मैं खरीद के लेकर आई थी पार्म का प्लांट तो मैंने उसको तो शिप्ट कर दिया है दूस्ते प्लांट में तो यह मेरे पास खाली रखा था मैंने उसमें इसको ग्रोव कर दिया है ड्रेनेज वगएरा बहुत अच्छे होते हैं दोस्तों इस चल गया है बहुत लो मैंटनेंस प्लांट है और असा लगता है जैसे कि पस्की पत्यों में ही पानी बहाँ है मोटी इनकी पत्तियां है तोildय क्या पता है अर इसके अलावब जोस्तों कम पानी के जरुत होती है लेकिन इसकी मित्निम ममीस्ट जखना बहुत जरूरी है इस थन्ड में हम कम वाटरिंग करेंगे और कम बहुत जादा दूप में इसको नहीं रखना है अभी जैसे दूप बढ़ गई हमारे यहां तो मैंने इसको शेड में रख रखा है और अभी मैंने बड़े-बड़े प्लांटर के नीचे रख रखा है इसको जिसे यहां पर रखा और तो शेमी शेड में रखे और हम इसको सालो साल बचा कर रख सकते हैं और आसानी से ग्रो तो हो ही जाता है इसके अलावा दोस्तों इसकी एक खासियत है कि ये बहुत ही हेवी फ्लावरंग करता है बहुत जादा इसमें फ्लावरंग आता है बंच में और कई कलर इसके आते हैं और ये एकी कलर अभी फिलाल मेरे पास है और दोस्तों मैंने इसको पत्तियों से भी ग्रो करने कोशिश की है और बहुत इच्छा रिजल्ट मिला है ये देख सकते हैं पत्तियों से मैंने इसको ग्रो किया था तो मैं इसका अपडेट भी आपको दे कि दो से प्ति यह पत्तिया तो मैंने शायद अभी ग्रोड़ है यह देख सकते हैं आप दोस्तों बार-बार निकालने से रूट इनकी खराब हो जाती है और मैंने एक बार इनको चेक कर लिया था इसलिए थोड़ा देख सकते हैं आप इसमें रूड़ बन गई है तो दोस्तो पत्तियों से भी आसानी से ग्रू हो जाता है यह प्लांट और यह देखिए थोड़ी गीली मिट्टी में ने रखी है और शेड में बिल्कुल शेड में इनको मैंने रखा है तो यह महां पर यह ग्रू हो रहे हैं और यह इसकी कटिंग भी मैं निकाल कर दिखा देती हूँ यह देखिए दोस्तों इसकी कटिंग इसमें रूट बन गई है तो मतलब कि मेरी जो कटिंग लगाई थी वो सकसेस हो गई है तो बहुत आसानी से ग्रू हो जाती है जादे से मिट्टी में लगाई है कम वोटरिंग कीजिए ज्यादा दूप में मत रखिए और सभी प्लांट ल बनती है रूट वो बहुत ही नाजुक होती है तो हमें ज्यादा छिर्षण नहीं करने चाहिए मैं आपको निकाल कर दिखा रही हूँ लेकिन आप बिल्कुल भी बार बार मत निकाल कर देखिए ये देखिए दोस्तों एक और कटिंग यहाँ पर लगी हुई है तो असानी स को समदर बना ये दनिवा दोस्तों